Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel STUDY PLUS में। और आज आपके बीच में मैं लेके आया हूँ उत्तराखंड कनिष्ठ सहायक का एक पेपर, ठीक है। यहाँ पर जो ये कनिष्ठ सहायक का पेपर है, कनिष्ठ सहायक का पेपर, आ, ये पेपर हुआ था आपका 25 नवंबर सन 2018 को, ठीक है। इसमें बहुत सारे कोर्स थे, यानी कि 8 या 10 कोर्स थे इसके अंदर, जैसे कनिष्ठ सहायक भी था, ठीक है, बहुत सारे एग्जाम थे, उन सबका एक ही पेपर हुआ था और ठीक है, आप बहुत से लोगों ने पेपर दिया होगा, ठीक है। <clears throat> तो दोस्तों आ, कहना चाहूँगा कि हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग एग्ज़ाम देते हैं, लेकिन हम उसके बाद उस पेपर को दोबारा नहीं देख पाते हैं, या कई बार हम उस पेपर को कहीं रख देते हैं जिसको हम दोबारा खोलने का हमें समय नहीं मिल पाता है, हम नहीं खोल पाते। तो उस आ, ली, आ, उसी आ, कमी को पूरी करने के लिए मैं यहाँ पर आ, जो पेपर हैं आपके, जो अनसॉल्व पेपर हैं पुराने, उनको लेके आ रहा हूँ आपके बीच में, ताकि इनसे आपका रिवीजन भी हो सके और आपको पता लग पाए कि पेपर किस प्रकार से UKSSSC के आते हैं और किस प्रकार के वेरिएशन उनमें हर बार किए जाते हैं, ठीक है। तो पहला प्रश्न इसमें दिया गया है, मृगांक शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या है? मृगांक शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या है? ए है सिंह, चंद्रमा, बंदर या शेषनाग। तो मृगांक शब्द का पर्यायवाची शब्द है बी चंद्रमा। चंद्रमा का आता है मृगांक, ठीक है। अगला प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से अविकारी शब्द है लड़का वह अच्छा यहाँ, ठीक है। तो दिए गए विकल्पों से अविकारी शब्द क्या होता है? तो इसका होगा यहाँ, ठीक है। ऐसे शब्द जिनमें कोई भी संज्ञा सर्वनाम के द्वारा विकार उत्पन्न नहीं होता तो अविकारी शब्द कहलाता है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर ज़्यादा क्वेश्चन होने की वजह से मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। अगला है, व्याकरण की व्याकरणिक दृष्टि से शब्दों को उनके प्रकार के आधार पर कितने वर्गों में बांटा जाता है, ठीक है। तो कितने वर्गों में बांटा जाता है? 2, 3, 4, 5। तो इसका सही आंसर है ए दो, दो प्रकार से, ठीक है। अगला है, निम्न में दिए गए विकल्पों में से निश्चयवाचक सर्वनाम क्या है? क्या पहला है क्या, कुछ, कौन, यह। निश्चयवाचक सर्वनाम बताना है आपको, ठीक है। तो इसका सही आंसर है डी यह। यह मेरी बुक है, यह मेरी पेन है, तो यह एक निश्चयवाचक सर्वनाम। अगला है, नए पत्ते के रचनाकार कौन है? A Manglesh Dabral, B Muktibodh, C Suryakant Tripathi Nirala, D Sumitra Nandan Pant. तो इसका सही आंसर जो है वो है आपका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, नए पत्ते, ठीक है। अगला है 6 है, पाहुन जो आए हो गांव में शहर के, मेघ आए बड़े उन बन उनके संवर के, इन पंक्ति में अलंकार क्या है? तो इस पंक्ति में अलंकार क्या है? रूपक, उपमा, यमक या उत्प्रेक्षा। तो इसका सही आंसर है डी उत्प्रेक्षा अलंकार। अगला प्रश्न है, निम्न दिए गए विकल्पों में मूर्धन्य वर्ण है दो सौ टो घ, ठीक है, मूर्धन्य वर्ण, तो इसका सही आंसर है टो। अगला प्रश्न है, निम्न दिए गए विकल्पों में से हिकारत शब्द का अर्थ क्या होता है? उपेक्षा, अपेक्षा, सापेक्ष, निरपेक्ष। हिकारत शब्द का अर्थ होता है उपेक्षा। अगला है, निम्न में दिए गए विकल्पों में महाप्राण व्यंजन है चौ, जौ, छ, प। महाप्राण व्यंजन क्या है? छ।
दसवां है, दांत काटी रोटी मुहावरे का अर्थ क्या है? अपना अधिकार होना, प्रिय वस्तु होना, अत्यधिक महत्वपूर्ण होना, पक्की दोस्ती होना। तो इसका सही आंसर है डी, पक्की दोस्ती होना। अगला है, निम्न में दिए गए विकल्पों में से पुर्तगाली शब्द है पादरी, मार्चिस, रूबल, चोंगा। ठीक है, तो पुर्तगाली शब्द इसमें से है पादरी। अगला है, निम्न दिए गए विकल्पों में से प्रत्येक शब्द में संधि है, दीर्घ संधि, वृद्धि संधि, गुण संधि या यण संधि। तो इसका सही आंसर है प्रत्येक में कौन सी हो जाएगी? बारह का डी, यण संधि। अगला है, निम्न दिए गए विकल्पों में से खंडन का विलोम है एकीकरण, प्रस्फुटन, विघटन, मंडन। तो तेरह का है डी, मंडन। अगला है, बहुमुखी प्रतिभा का धनी व्यक्ति जिसने प्रेस, रेडियो, टीवी, वृत्तचित्र, फिल्म, विज्ञापन, संप्रेषण का ऐसा कोई माध्यम नहीं जिसके लिए उन्होंने सफलतापूर्वक लेखन कार्य न किया हो, यह व्यक्ति वह व्यक्ति निम्न में से दिए गए विकल्प में से कौन है? शिवानी, प्रेमचंद, मनोहर श्याम जोशी या राहुल सांकृत्यायन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चौदह का सी, मनोहर श्याम जोशी। कारक चिन्हों को कहते हैं परसर्ग, उपसर्ग, प्रत्यय, अक्षर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, परसर्ग। उदंड मार्तंड नामक समाचार पत्र के प्रथम संपादक थे पंडित बड़ीनाथ शर्मा, पंडित जुगल किशोर, पंडित राजा राममोहन राय या पंडित बालकृष्ण भट्ट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सोलह का सी, सोलह का बी, सॉरी जुगल किशोर। सत्रह है, निम्न दिए गए विकल्पों में से दूसरा शब्द है सच, स्नेह, पत्ता, ढिंग। ठीक है, तो सत्रह का है डी। अगला है, लिपि का अर्थ है वर्ण लिखने की कला, भाषा का अर्थपूर्ण रूप, ध्वनि चिन्हों का लिखित रूप या वर्णमाला का लिखित रूप। तो अठारह का है सी, ध्वनि चिन्हों का लिखित रूप। अगला है, सुमित्रानंदन पंत को सम्मानित किया गया था साहित्य अकादमी पुरस्कार से, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से, ए और बी दोनों से, उपयुक्त में से कोई नहीं से। तो उन्नीस का हो जाएगा सी, ए और बी दोनों से। निम्न दिए गए विकल्पों में से जिस वाक्य में दही का लिंग निर्णय होता है वह है दही खट्टी है, दही खट्टा है, मैं दही खाती हूँ, मैं दही खाता हूँ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, दही खट्टा है। अगला है, एक स्कूल की घंटी सात बार बजने में बारह सेकंड का समय लगती है, इसे तीन बार बजने में समय लगेगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आप निकालना चार सेकंड में होता है। ठीक है, दिए गए विकल्प दिए गए विकल्पों में से हारुल नृत्य का विषय वस्तु है बसंत ऋतु का उत्साह, पांडवों के जीवन पर आधारित, कृष्ण लीला पर आधारित, विवाहित कन्याओं के घर लौटने पर। तो बाईस का सही आंसर हो जाएगा बी, पांडव के जीवन पर आधारित होता है हारुल नृत्य। T A L manufacturing solution द्वारा विकसित भारत का प्रथम औद्योगिक रोबोट है ब्रावो, ब्रेवो, ब्रेव या ब्रेबू। तो इसका सही आंसर क्या है? ए, ब्रावो। भेलछड़ा जलप्रपात स्थित है देहरादून, चंपावत, चमोली, पिथौरागढ़। तो इसका सही आंसर आपको पता हो गया अब तो डी, पिथौरागढ़ में है। हड़प्पा सभ्यता के बाजरे के दाने, हड़प्पा सभ्यता में बाजरे के दाने गुजरात के स्थानों से प्राप्त हुए थे। वे स्थल क्रमशः हैं कौन कौन से? लोथल या रंगपुर, कालीबंगा या लोथल, नागेश्वर व रंगपुर, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही आंसर हो जाएगा ए, लोथल व रंगपुर।
भारत में जीएसटी पारित करने वाले राज्यों में उत्तराखंड का स्थान है तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पांचवा। अगला है, विश्व का सबसे उच्च ज्वार भाटा बंगाल की खाड़ी, फंडी की खाड़ी, नेपल्स की खाड़ी या बिस्के की खाड़ी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, फंडी की खाड़ी में आता है विश्व का सबसे बड़ा ज्वार ऊंचा। फड़कानौली एवं पेटशाल के शिलाश्रय की खोज की मौलाराम ने, शिवप्रसाद नौटियाल ने, शिवानंद नौटियाल ने, यशोधर मठपाल ने, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा सी, यशोधर मठपाल। वर्ष 2017-18 में उत्तराखंड के राज्य में सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी में क्षेत्रों के योगदान के घटते क्रम में सही अनुक्रम क्या है? प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, पहला, द्वितीय, प्राथमिक, तृतीयक, दूसरा, तृतीयक क्षेत्र और तृतीयक और द्वितीयक, तृतीयक और प्राथमिक, तीसरा और चौथा है तृतीयक, द्वितीयक और प्राथमिक। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा सी, द्वितीयक, तृतीयक और प्राथमिक। ठीक है, अगला है गढ़वाल व कुमाऊं के पर्वतीय क्षेत्र में हाथ से बने कागज के प्रयोग का वर्णन सबसे पहले किसने किया? वॉल्टन, शेरिंग, ट्रेल या जॉनसन। तो इसका सही आंसर है ए, वॉल्टन ने इसका वर्णन किया है अपने गजेटियर में। संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा प्रथम नाभिकीय परीक्षण किया गया था 15 जुलाई 1945 को, 16 जुलाई 1945 को, 16 जुलाई 1945 को या 17 जुलाई 1945 को। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, 16 जुलाई सन 1945 को द्वितीय युद्ध के समय। तराई भाबर में पटवारी और कानूनगो की नियुक्ति के नियम सर्वप्रथम निर्धारित किए गए थे नाइनटीन एटीन नाइनटीन में, यानी कि अठारह सौ अठानबे में, अठारह सौ सतानबे में, अठारह सौ अठानबे में, अठारह सौ निन्यानवे में। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, सन अठारह सौ सतानबे में। पच्चीस पैसे, पचास पैसे, तीन सौ अस्सी सिक्कों का मूल्य इतना है, एक सौ तीस है, तो पचास पैसों के सिक्कों की संख्या कितनी होगी? ठीक है, तो आप इसको आराम से निकालिए, इसका उत्तर मैं बताता हूँ एक सौ चालीस है। दिए गए विकल्पों में शक्ति पत्रिका का प्रकाशन किसने किया था? बद्रीदत्त पांडे द्वारा, हम्म, मनोहर जोशी द्वारा और मोहन जोशी द्वारा, शिव प्रसाद डबराल द्वारा या मोलाराम द्वारा। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, बद्रीदत्त पांडे ने इसको शक्ति निकाला था जब अल्मोड़ा अखबार बंद हुआ था उन्नीस सौ अठारह में। किस द्वीप को अब कलाम द्वीप के नाम से जाना जाता है? बैरन, नारकोंडम, व्हीलर या मांजुली। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी, व्हीलर द्वीप को। अगला है, अमोघभूति शासक था योद्धे, पाल, कुषाण या कुणिंद वंश का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, कुणिंद वंश का। किसने कहा था आज़ादी लगभग हमारी पहुंच में है और इसे कसकर पकड़ लेना है? महात्मा गांधी ने, सुभाष चंद्र बोस ने, जवाहरलाल नेहरू ने या शौकत अली ने। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, महात्मा गांधी ने। उत्तराखंड पर प्रथम गोरखा आक्रमण कब हुआ? अठारह सौ तीन में, अठारह सौ में, सत्रह सौ तिरानबे में या सत्रह सौ इक्यानबे में। ठीक है, तो उसका सही आंसर जो है ये दिया है उन्होंने अठारह सौ सत्रह सौ इक्यानबे में। ठीक है, सत्तर है नहीं तो इक्यानबे दे रखा है, सॉरी सत्रह सौ नब्बे नहीं है तो इक्यानबे दे रखा है उन्होंने। ठीक है, नीरू मीरू कार्यक्रम का संबंध है जल संरक्षण, भू संरक्षण, ऊर्जा संरक्षण या वन संरक्षण। तो इसका सही आंसर है ए, जल संरक्षण। कसार देवी का मंदिर स्थित है नंदा देवी चोटी पर, कश्यप चोटी पर, देवतोली चोटी पर या सुदर्शन पर्वत पर। तो इसका सही आंसर है बी, कश्यप चोटी पर।
मिशन इंद्रधनुष संबंधित है कृषि क्षेत्र से, वर्षा से, टीकाकरण से या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मिशन इंद्रधनुष जो संबंधित है वो है आपका टीकाकरण से। अगला है, हर्षिल क्षेत्र में सेब की विल्सन प्रजाति विकसित की गई थी। फ्रेडरिक विल्सन ने, एडमिन विल्सन ने, जॉन विल्सन या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो है वो है आपका ए, फ्रेडरिक विल्सन। विल्सन नाम से एक सेब की प्रजाति भी आज भी उगाई जाती है हर्षिल में, ठीक। तैंतालीसवां क्वेश्चन है, भारत में जनहित याचिका की शुरुआत हुई सन उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी या उन्नीस सौ नब्बे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सन उन्नीस सौ छियासी, सन उन्नीस सौ छियासी में। चंपावत के बालेश्वर मंदिर से प्राप्त अभिलेख किस शासक से संबंधित है? सुहलदेव, याहदेव, क्राचल देव या चंद्रदेव। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, क्राचल देव। यदि जेड बराबर सेवेंटी एट, एक्ट बर, ए सी टी बराबर सेवेंटी टू और बी ए टी क्या होगा, ठीक है। तो इसको निकालिए आराम से, ठीक है। इसका उत्तर मैं बता देता हूँ यहाँ पे, इसका सही आंसर है बी। राजी जनजाति के निवास स्थान को कहते हैं पाड़ा, रौतचूड़ा, रोम्बा या थर। तो इसका सही आंसर है फोर्टी सिक्स का बी, रौतचूड़ा। प्रतिवर्ष अर्थ आवर मनाया जाता है, इसका आरंभ हुआ संयुक्त राज्य अमेरिका से, न्यूजीलैंड से, ऑस्ट्रेलिया से, जापान से। इसका सही आंसर हो जाएगा सी, ऑस्ट्रेलिया से इसको शुरू किया गया था, सिडनी से। वह प्राकृतिक हादसा जिसमें प्रसिद्ध नृत्यांगना प्रोतिमा बेदी की मृत्यु हुई, केदारनाथ की बाढ़, मालपा भूस्खलन, उत्तरकाशी भूस्खलन, नीलकंठ में बादल फटने से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, मालपा भूस्खलन। सल्तनत काल में दाग और चेहरा प्रथा की शुरुआत किसने की थी? ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, बलबन या इल्तुतमिश। तो इसका सही आंसर है बी, अलाउद्दीन खिलजी ने सबसे पहले चेहरे दागने और घोड़े दागने और चेहरा रखने की प्रथा शुरू की थी, हुलिया रखने की। निम्नलिखित विकल्पों में से बगड़वाल नृत्य किया जाता है माणा घाटी में, नीति घाटी में, पश्चिमी दून घाटी में या गुंजी घाटी में। तो इसका सही आंसर है बी, नीति घाटी में, ठीक है। 51 इंदिरा गांधी नहर प्रारंभ होती है फरक्का बैराज से, जोबरा बैराज से, कोटा बैराज से, हरिके बैराज से। तो इसका सही आंसर क्या है? डी, हरिके बैराज से। सबसे लंबी नहर है हमारे भारत की। सभासार पुस्तक के लेखक हैं मानवेंद्र शाह, कीर्ति शाह, सुदर्शन शाह या नरेंद्र शाह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, नरेंद्र, सॉरी सुदर्शन शाह। सुदर्शन शाह ने लिखी है सभासार, ठीक है। अगला है, भारत में लीड बैंक योजना की शुरुआत हुई 1989 में, 1959 में, 1979 में या 1969 में। तो इसका सब सही आंसर है डी, 1969। बहुत बार पूछा गया है ये एग्जाम में। अगला है, पलेठी का सूर्य मंदिर अवस्थित है देवप्रयाग विकास खंड में, कीर्तिनगर विकास खंड में, जणीधार विकास, जखनीधार विकास खंड में या नरेंद्र नगर विकास खंड में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, देवप्रयाग विकास खंड में। अगला है, मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा पत्र में कितने अनुच्छेद हैं? ग्यारह, तीस, पैंतीस या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, तीस घोषणा पत्र है। अगला है, निम्न में दिए गए विकल्पों में से उत्तराखंड की वृष्टि छाया क्षेत्र है उच्च हिमालय, ट्रांस हिमालय, लघु हिमालय या तराई भाबर। तो इसका सही आंसर जो है वो है आपका बी, ट्रांस हिमालय एक क्या होता है, वृष्टि छाया प्रदेश होता है। ठीक है, अगला है यदि थ्री स्टार फाइव बराबर दो हज़ार पाँच सौ नौ, चार स्टार छः बराबर तीन हज़ार छः सौ सोलह और पाँच स्टार सात बराबर चार हज़ार नौ सौ पच्चीस, तो सिक्स एट बराबर क्या हुआ, ये एक रीजनिंग है। ठीक है, तो आप इसको सॉल्व कीजिए, मैं इसका आंसर है बता रहा हूँ, आप पहले इसको सॉल्व कीजिए फिर उत्तर मिलाइए। ठीक है, बी इसका सही आंसर है। नीचे दिए विकल्पों में से श्री बद्रीनाथ धाम का प्रमुख मंदिर है योग बद्री, वृद्ध बद्री, कपाल बद्री या राज बद्री। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, राज बद्री, 58 का डी। अगला है एंड्रॉयड है एक एप्लीकेशन प्रोग्राम, एक ऑपरेटिंग सिस्टम, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर या उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो 59 का है बी, ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जिस पर हमारे मोबाइल्स रन करते हैं। कालिदास की रचना की किस रचना में हिमालय को औषधि प्रस्थ से उल्लेख किया गया है? मेघदूत, अभिज्ञान शाकुंतलम, कुमार संभव या मालविका अग्निमित्रम। तो इसका सही आंसर है सी, कुमार संभव। ठीक है, तो कुमार संभव में क्या कहा गया है हिमालय को? औषधि प्रस्थ। अगला है मौर्य साम्राज्य में पांच प्रमुख राजनीतिक केंद्र थे। ठीक, कौन कौन से थे आपको मिलान करना है, मतलब पांच के पांच दिए हैं। पाटलिपुत्र, तक्षशिला, कौशाम्बी, तोसली, सुवर्णगिरी क्या इस लाइन में थे। ठीक है, तो प्रमुख राजनीतिक केंद्र कौन कौन? इंद्रप्रस्थ, तक्षशिला, उज्जैनी, तोसली, सुवर्णगिरी, या पाटलिपुत्र, तक्षशिला, उज्जैनी, तोसली, सुवर्णगिरी, या वैशाली, पाटलिपुत्र, तक्षशिला, उज्जैनी, सुवर्णगिरी। ठीक है, इसका सही जो उत्तर है वो है आपका सी, पाटलिपुत्र था, तक्षशिला, उज्जैनी, तोसली और सुवर्णगिरी। वन पंचायत समुदाय वन की व्यवस्था को ब्रिटिश शासकों द्वारा कब विधिक रूप से समर्थन दिया था? वन पंचायत कब गठित हुई? 1930, 1931, 1932, 1933। तो इसका सही आंसर है सन 1931। भारत का वह राज्य जिसमें गोरान घाट दर्रा स्थित है वह कौन सा राज्य है? महाराष्ट्र, केरल, राजस्थान या कर्नाटक। तो इसका सही आंसर है सी, राजस्थान। उत्तराखंड उच्च न्यायालय नैनीताल के भवन का निर्माण करवाया गया था स्टैन मैकडोनल्ड द्वारा, जी आर जी विलियम्स द्वारा, एडविन टी एटकिंसन द्वारा, एच जी वॉल्टम द्वारा। तो इसका सही आंसर है ए, सेंटोनी मैकडोनल्ड द्वारा। भारतीय प्रतिभूति विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ नब्बे। भारतीय प्रतिभूति विनिमय बोर्ड की स्थापना कब हुई? सॉरी, उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ सतासी या उन्नीस सौ छियासी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, सन उन्नीस सौ अट्ठासी में सेबी की स्थापना। 1815 में संगौली की संधि में उत्तराखंड के अंग्रेजी शासन के अंतर्गत आया। वर्तमान में संगौली कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार या पश्चिम बंगाल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, बिहार। संगौली कहाँ है? बिहार में। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश का कार्यकाल होता है पाँच वर्ष, सात वर्ष, आठ वर्ष या नौ वर्ष। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, नौ वर्ष।
हिमालय पर्वत श्रृंखला की उत्पत्ति भारतीय भूखंड के किसके साथ टकराने के परिणाम से हुई? यूरेशियाई भूखंड, साइबेरियन भूखंड, उत्तराखंड भूखंड या अरबेरियन भूखंड? तो इसका सही आंसर हो जाएगा यूरेशियाई प्लेट, ठीक है, यूरेशियाई प्लेट से टकराने से ही हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ। यदि किसी सांकेतिक भाषा में M A T C H match को एन सी डब्ल्यू जी एम और बी ओ एक्स बॉक्स को सी क्यू ए लिखा जाता है तो उसी भाषा में नोटबुक को क्या लिखा जाएगा? सॉल्व करिए, ठीक है, मैं उत्तर बताता हूँ उसका, आप मिलान इसको बाद में कर लेना, ठीक है। तो उसका सी सही है। रांसी स्टेडियम कहाँ है? टिहरी, पौड़ी, नैनीताल या पिथौरागढ़? रांसी एशिया का सबसे दूसरा ऊंचा स्टेशन इसको माना जाता है, ठीक है, स्टेडियम माना जाता है सॉरी, तो यह है पौड़ी में। अगला है, निम्नलिखित कथनों का परीक्षण कीजिए। ए बी से अधिक अंक अर्जित करता है, बी सी से कम अंक अर्जित करता है, सी ए से अधिक अंक अर्जित करता है, डी ए से अधिक अंक लेकिन सी से कम। उपयुक्त के आधार पर सबसे कम अंक कौन अर्जित करेगा? ठीक है, तो कौन करेगा इसमें? सी सबसे कम अर्जित करेगा। अगला है, सरकार ने भोटिया जनजाति को अनुसूचित जनजाति S C S T में एस टी में कब सूचित किया था? ठीक है, कब सूचित किया था? पैंसठ में, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ अड़सठ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा C nineteen sixty seven. M S Excel में चयनित पंक्ति को छिपाने के लिए शॉर्टकट कुंजी है, ठीक है, कौन सी कुंजी है? Control nine, control zero, control five या कंट्रोल थ्री। तो छिपाने के लिए जो शॉर्टकट कुंजी है वह है आपकी ए, ठीक है, कंट्रोल नाइन। अल्मोड़ा जनपद के चनौदा में गांधी आश्रम की स्थापना किसने की? चंद्रशेखर आजाद ने, गोविंद बल्लभ पंत ने, कालू मेहरा ने, शांतिलाल त्रिवेदी ने। तो डी शांतिलाल त्रिवेदी ने सन सैंतीस में की थी, ठीक है, उन्नीस सौ सैंतीस। अठारह सौ पंद्रह में भारत का पहला सर्वेयर जनरल किसे नियुक्त किया गया? Colin Mackenzie, John Marshall, Alexander Greenlaw या दयाराम साहनी? सर्वेयर जनरल, ठीक है, तो इसका सही आंसर है ए कॉलिन मैकेंजी को। अलविदा कुमाऊं, कुमाऊं से गोरखों की वापसी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Shekhar Pathak, Jaswant Singh Katoch, Shivprasad Dabralia, professor L L Verma. तो उसका सही आंसर है D professor L L Verma, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से द पॉपुलेशन बम पुस्तक के लेखक Malthus, Meadows, Paul R Ehrlich या उपयुक्त में से कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी पॉल आर एहरलिच। अगला है, झुमड़ा क्या है? युवा ग्रह है, थारुओं का नृत्य है, गीत है या सामाजिक प्रथा या आभूषण है? तो झुमड़ा जो है यह एक थारों द्वारा नृत्य गीत है। अगला है, फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य की अनुशंसा करता है NAFED, NABARD, C S P, C A C P या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी सी ए सी पी, न्यूनतम समर्थन मूल्य की अनुशंसा करता है, ठीक। टिहरी रियासत में पौन टूटी कर, पौनी टूटी किस प्रकार का कर था? भूमि कर या राजस्व कर, मनोरंजन कर, आयात निर्यात कर या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी आयात और निर्यात कर। भारत में R M R T P कानून को निरस्त करने का सुझाव निम्न में से किस समिति ने दिया? राघवन समिति, रंगराजन समिति, राकेश मोहन समिति, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ए राघवन समिति, ठीक है, M R T P act कानून को निरस्त करने का सुझाव।
अगला है, मदमहेश्वर में भगवान शिव की प्रतिमा के किस भाग की पूजा की जाती है? बाहु, मुख, नाभि या जटा? तो मदमहेश्वर में क्या होती है? मदमहेश्वर में होती है आपकी नाभि की पूजा। अब बात करें आगे, एक निश्चित कूट में 1245 को तीन से, चौंतीस सौ तीन हज़ार चार सौ अट्ठावन को पाँच से और चार हज़ार पाँच सौ उनहत्तर को छः से कूट किया जाता है। तो पाँच या छः सौ नवासी को किससे कूट करेंगे? एक रीजनिंग है तो आपको बताना है, आपको सॉल्व कीजिए, मैं उत्तर बताता हूँ इसका, ये है आपका ए। अगला है 84, निम्नलिखित में से गढ़वाल दर्शन नामक पुस्तक के लेखक हैं doctor Yashwant Singh Katoch, doctor Shiv Prasad Nautiyal, doctor Ram Singh, उपयुक्त में से कोई नहीं। गढ़वाल दर्शन जो पुस्तक लिखी है वह लिखी है शिव प्रसाद नौटियाल ने, बहुत बार पूछी गई है। E N I E N I A C, ठीक है, ENIAC, E N I A C, ENIAC के कंप्यूटर का फुल फॉर्म बताना है आपको कि क्या है। Electronic numerical integrated and computer है, electronic numerical integrator and calculator है, electronic numerical integrated automatic computer है, या electronic numerical integrated automatic calculator है। ठीक है, तो इसका सही आंसर जो है पिचासी का वो है A, electronic numerical integrated and computer, ठीक है, इनियाक। अगला है, चंद राज्य में नगद प्राप्त किया जाने वाला भूकर कहलाता था, कटक, चूल्ह, मुंड या सिरती। तो इसका सही आंसर है सिरती। ठीक है, कई बार सिरती लिया गया है, जैसे कि बाज बहादुर चंद ने सिरती का लगाया था हुणियों पर। अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान ब्रिटिश सेना का कमांडर था Lord Curzon, Charles Cornwallis, Lord Wellesley, Lord Ripon. तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, कॉर्नवालिस। 1917 ईस्वी में अल्मोड़ा में आयोजित कुमाऊं परिषद के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? इंद्रलाल शाह द्वारा, मोहन जोशी द्वारा, जयदत्त जोशी द्वारा, चंद्रलाल शाह द्वारा। तो इसका सही आंसर जो है वह है जयदत्त जोशी। ठीक है, सबसे पहले हुई थी। अगला है, प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी? ठीक है, कौन सी संख्या आएगी ये आपको सॉल्व करना है यहाँ पर। ठीक है, तो मैं इसका उत्तर बता रहा हूँ, आप इसको सॉल्व कीजिए आराम से। ठीक है, तो मैं इसका उत्तर आपको बताता हूँ। ठीक, तो इसका उत्तर हो जाएगा बी। अगला है एट नाइन्टी नाइन्टी है, अल्मोड़ा में होम रूल लीग की स्थापना कब हुई? चौदह में, पंद्रह में या उन्नीस सौ में? उपयुक्त कौन है? तो उन्नीस सौ चौदह में होम रूल लीग की स्थापना अल्मोड़ा में कर दी गई थी। मारमा गोवा पत्तन स्थित है कोलकाता, कर्नाटक, मुंबई, गोवा। तो ये कहाँ है? गोवा में है। निम्नलिखित में से प्रख्यात गढ़वाली रचना भूमियाल रचित है अबोध बंधु बहुगुणा, लक्ष्मी प्रसाद पैन्यूली, गुणा गुणानंद पथिक या नित्यानंद मैठाणी। तो यह है अबोध बंधु बहुगुणा द्वारा भूमियाल रचित है। ठीक है, अगला है, सौभाग्य योजना का उत्तराखंड में शुभारंभ किया छब्बीस जनवरी दो हज़ार अठारह, पच्चीस सितंबर दो हज़ार सत्रह और ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार सत्रह या नौ मार्च दो हज़ार अठारह। तो सौभाग्य योजना जो स्टार्ट की गई है वह है नौ मार्च दो हज़ार अठारह को स्टार्ट की गई है। ठीक है, अगला है, जौनसार क्षेत्र में कितने सयाणा क्षेत्रों का एक सदर सयाणा होता है? छः, चार, आठ या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चार। अगला है, निम्न में दिए गए विकल्पों में विषम शब्द है इन्फ्लुएंजा, स्कर्वी, सोखा या रतौंधी। ठीक है, निम्नलिखित दिए गए विषम शब्द क्या है? ठीक है, तो इसका विषम शब्द है ए, इन्फ्लुएंजा। ठीक है, अगला है, प्रदीप शाह के शासनकाल में गढ़वाल ने काफ़ी समृद्धि प्राप्त की, तो वह सिंहासन पर कब बैठे थे? ठीक है, कब बैठे थे? 1708 में, 1712 में, 1772 में, 1717 में। तो वो बैठे थे सन 1717 में। अगला है, निम्न में दिए गए विकल्पों में से कौन सा एक लक्षण भारतीय गणतंत्र संविधान का संघीय लक्षण नहीं है? निम्नलिखित संविधान, शक्तियों का विभाजन, राज्यपाल की नियुक्ति या द्विसदनात्मक व्यवस्था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, राज्यपाल की नियुक्ति हमारी संघीय लक्षण नहीं है। पिथौरागढ़ का उत्तर पूर्वी भूखंड प्राचीन काल में कहलाता था सीरा, काली, कुमाऊं, डोटी या बीसा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सीरा। सीरा क्या कहलाता था? उत्तर पूर्वी भाग। 99 है, दिए गए विकल्पों में से नीचे दी गई श्रेणी में अगली संख्या क्या होगी? 15, 13, 26। तो आप इसको निकालिए कि अगली संख्या क्या होगी, ठीक है। उसके बाद मेरे आंसर से मैच करना, ठीक है। सही आंसर ये है इसका, ठीक है। अगला है आज का अंतिम प्रश्न, स्थानीय बोली में थारू परिवार जाना जाता है, कुनबा, रौतुड़ा, रोम्बा या संग, ठीक है। थारू परिवार की बात हो रही है तो ये है संग, तो थारू परिवार के आंसर संग। तो बहुत अच्छे प्रश्न इसमें थे, ठीक है। और यह जो पेपर है, ठीक है, तो इस पेपर को अधिक से अधिक लोगों के बीच में शेयर कीजिए आप, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और एक लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। तो मिलते हैं इसी प्रकार के।